तो इस वीडियो में हम जो Helicopter money है इसके बारे में देखेंगे। ये आजकल काफ़ी न्यूज़ में है और जो economic survey है उसमें भी इसके बारे में काफ़ी कुछ बताया गया है। Helicopter money जो है ये यूरोप में या फिर जापान में जो अभी रिसेशन का माहौल चल रहा है, इसलिए ये जो वर्ड है ये कॉइन किया गया है। तो इसे समझने के पहले मैं आपको बता दूँ कि मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको जो बेसिक टर्म्स है इकोनॉमी के, जैसे इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन, रिसेशन, ये सारी चीज़ें हैं, स्टिमुलस, ये सारी चीज़ें हैं, ये आपको ऑलरेडी पता होगी। तो मैं टेक्निकल टर्म्स जो है इन वर्ड्स की ये नहीं बताऊंगा, सीधा जो ये वर्ड्स है ये इसमें यूज़ करूँगा, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं और समझते हैं Helicopter money क्या है। तो इमेजिन कीजिए कि गवर्नमेंट आपको बोल रही है I want you to spend, spend and spend, मतलब मैं चाहता हूँ कि आप पैसा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करो। अब गवर्नमेंट ऐसा क्यों बोलेगी? सपोज़ अगर डिफ्लेशन का माहौल चल रहा है, एकदम मंदी है मार्केट में, कोई कोई चीज़ खरीद नहीं रहा है, किसी को motivation नहीं है। अब ये काफ़ी चीज़ों की वजह से हो सकता है, उनके पास पैसे कम हो इसलिए वो नहीं खरीद पा रहे हो, तो जो रेट है, प्राइजेस है कमोडिटीज़ के, वो एकदम नीचे आ जाएंगे। जो दस रुपये की कमोडिटी थी वो एक रुपये में बिकेगी। हो सकता है लोग वो भी ना ख़रीदे, क्यों? क्योंकि लोग सोचेंगे और कम हो जाए तब मैं ख़रीदूँगा। तो इस वजह से क्या होता है, इस वजह से डिफ्लेशन आता है, हाइपर डिफ्लेशन भी हो सकता है। तो उससे बचने के लिए गवर्नमेंट जो है वो बोलती है कि I want you to spend, spend and spend. अब वो किस तरीके से कर सकती है? वो स्टिमुलस दे सकती है, बट स्टिमुलस से भी अगर फ़ायदा नहीं हो रहा है, फिर भी जो कंडीशन है वो डिफ्लेशन की तरफ ही जा रही है, तब गवर्नमेंट बोलती है कि अगर ये काम नहीं कर रहा है तो मेरे पास और एक ऑप्शन है। अब वो ऑप्शन क्या है? अगर ये भी काम नहीं कर रहा है, स्टिमुलस भी काम नहीं कर रहा है, तो आता है हमारा Helicopter money. अब जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें ये सारे जो पैसे हैं ये हेलीकॉप्टर में भर के ये पीछे, जैसा कि आप देख सकते हैं, हेलीकॉप्टर से नीचे फेंक रहे हैं और लोग वो ले रहे हैं। अब लोगों के पास अगर पैसा आएगा तो परचेसिंग पावर बढ़ेगी, परचेसिंग पावर बढ़ेगी तो लोग ज़्यादा खरीदेंगे, ज़्यादा खरीदेंगे तो क्या होगा, जो डिफ्लेशन की समस्या है वो इन्फ्लेशन में बदल जाएगी, मतलब जो गवर्नमेंट चाहती थी वो हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे मेन्यू कार्ड देख सकते हैं, एक डॉलर दो डॉलर में बदल गया है, दो डॉलर तीन डॉलर में बदल गए। तो इस तरीके से जो गवर्नमेंट जो चाहती थी वो हो जाएगा, ठीक है। अब एक्चुअल में ये Helicopter money जो है ये हेलीकॉप्टर में पैसे डाल के फेंके जाते हैं क्या? तो जवाब है ना। तो इसे हम देखते हैं ये कैसे काम करता है। तो सपोज़ इमेजिन कीजिए ये मोदी जी है। अब मोदी जी को स्टिमुलस देने के लिए या फिर पैसे बांटने के लिए क्या करना पड़ेगा? उनके पास पैसे आने चाहिए। अब उनके पास पैसे कैसे आएंगे? उनके पास तो है नहीं, नहीं तो क्या हो जाएगा, फिस्कल डिफिसिट हो जाएगा। तो ये क्या करेंगे, इनके पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है वो किसी को बेचेंगे। अब यहाँ पर मोदी जी बोल रहे हैं मेरी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ कौन खरीदेगा मित्रों?
तो यहाँ पर हमारे सनी बाजी आ जाते हैं, हाथ ऊपर करके बोलते हैं मैं खरीदूंगा। अब क्या हुआ, इनके पास जो पैसे हैं वो उससे ये सिक्योरिटीज़ खरीद लेंगे और जो पैसे हैं वो गवर्नमेंट को दे देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें गवर्नमेंट को मतलब मोदी जी को इन्हें इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बराबर है। अब इंटरेस्ट देना पड़ेगा और ये पैसे जो है वो वापस भी करने पड़ेंगे जब ये सिक्योरिटीज़ के मैच्योरिटी पीरियड आ जाएगी। तो अब इसमें क्या होता है, इसमें एक दूसरा एक्टर आता है, वो है उर्जित पटेल। अब उर्जित पटेल क्या करेंगे, उर्जित पटेल जो ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ है ये खुद खरीद लेंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब इनके पास तो पैसे आ गए, इनका गवर्नमेंट सिक्योरिटी से कुछ लेना देना है नहीं सनी पाजी का। अब ये जो मोदी जी है इनको जितना भी इंटरेस्ट है वो उर्जित पटेल को देना पड़ेगा, बराबर है। तो लेकिन उर्जित पटेल क्या करते हैं, ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं। मतलब अब गवर्नमेंट के पास नया पैसा आ गया, उन्हें इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा, उन्हें पैसा वापस नहीं करना पड़ेगा। तो अब ये नया पैसा आ गया मार्केट में, अभी गवर्नमेंट अपनी मर्जी से खर्च कर सकती है। तो इससे क्या होगा, ज़्यादा पैसा आ गया, ज़्यादा पैसा खर्च कर सकेगी। तो इसे कहते हैं हम Helicopter money, ठीक है। इसे कहते हैं हिप हॉप हिप हॉप, ताकि लोगों के पास ज़्यादा से ज़्यादा पैसा आ जाए, ठीक है। इससे क्या होगा, इससे डिफ्लेशन, रिसेशन की जो समस्या है वो ख़त्म हो सकती है, ओके। तो ये है पूरा Helicopter money, ओके। तो इसमें मोदी जी बहुत खुश हो जाते हैं और वो बोलते हैं मुझे तेरे जैसा लड़के की ही तलाश थी जो कि मेरे सारे जो पैसे हैं मुझे नया पैसा बना कर दे, ओके। तो इस तरीके से ये काम करता है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। और भी वीडियोज़ हैं हमारे, और भी काफ़ी ट्रिक्स है, तो वो देखने के लिए आप लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.